नमस्कार दोस्तों, मैं YouTube चैनल super 7 से मोहित वैष्णव आज आपके सामने लेके आया हूँ मारवाड़ का इतिहास। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे मारवाड़ का इतिहास। मारवाड़, जैसा कि हमें एकीकरण में पता पड़ता है कि राजस्थान के एकीकरण में 19 रियासतें और तीन ठिकाने प्राप्त होते हैं। 19 रियासतें और तीन ठिकाने प्राप्त होते हैं। तीन ठिकाने प्राप्त होते हैं। तो इन्हीं 19 रियासतों में से एक रियासत है मारवाड़, और मारवाड़ उन रियासतों में, 19 रियासतों में सबसे बड़ी, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत है। क्षेत्रफल में सबसे बड़ी रियासत प्राप्त होती है। दोस्तों जैसा कि राजस्थान के सभी क्षेत्रों में अलग-अलग शासकों ने, अलग-अलग वंश के शासकों ने शासन किया है, उसी प्रकार मारवाड़ में भी जिस वंश ने शासन किया उस वंश का नाम प्राप्त होता है, या वो वंश है Rathore वंश। वैसे तो Rathore वंश की राजस्थान में और राजस्थान के बाहर भी कई शाखाएं प्राप्त होती है। मूलतः राजस्थान में Rathore वंश की शाखा मारवाड़, मारवाड़ या जिसे जोधपुर रियासत भी बोला जाता है। दूसरी हमें प्राप्त होती है बीकानेर, जो जोधपुर के, जोधपुर से ही निकलकर बनी थी, और उस दूसरी जोधपुर से निकल के बनी थी मेड़ता शाखा, मेड़ता में Rathore शाखा, और एक है किशनगढ़। तो ये राठौड़ों की तीन चार शाखाएं राजस्थान में प्राप्त होती है, और उसके राजस्थान के बाहर भी राठौड़ों की शाखाएं प्राप्त होती है। दोस्तों मारवाड़, मारवाड़ शब्द क्या है या मारवाड़ क्या है? तो मारवाड़ दो शब्दों से मिलकर बना है, मरु प्लस वाड़। मरु का मर-, मतलब होता है रेगिस्तान, और वाड़ का मतलब होता है रक्षित प्रदेश, रक्षित प्रदेश। तो जो रेगिस्तान के द्वारा रक्षित हो वैसा प्रदेश कहलाता है मारवाड़। इसी का एक अलग उदाहरण ले हम तो जैसे झालावाड़, तो झाला शासकों द्वारा रक्षित प्रदेश हो जाएगा झालावाड़। कुछ अन्य नाम भी मिलते हैं मारवाड़ के, जैसे मरुधरा, मरुकांतार, मरुधर, मरुवाड़, ये शब्द मारवाड़ के लिए प्रयुक्त होते हैं। अब एक इतिहासकार हुए हैं अबुल फजल। अबुल फजल, तो अबुल फजल मारवाड़ के लिए कहते हैं कि ऐसी धरती जहां पर यात्री बिना पानी के मर जाए, ऐसी धरती है मारवाड़। ये मारवाड़ के लिए प्रयुक्त किया है अबुल फजल ने। दोस्तों अब हम देखते हैं मारवाड़ में Rathore वंश ने शासन किया तो उनकी कुल देवी, इष्ट देवी, उनके बारे में जानते हैं। तो मारवाड़ के मारवाड़ के Rathore वंश, इनकी इष्ट देवी, इष्ट देवी को ही आराध्य देवी बोला जाता है। ये कौन है? मारवाड़ के Rathore वंश की इष्ट देवी या आराध्य देवी में प्राप्त होती है हमें चामुंडा माता, चामुंडा माता। जबकि इनकी जो कुल देवी प्राप्त होती है वो कुल देवी प्राप्त होती है हमें नागणेची माता, नागणेची माता। ये नागणेची माता का जो नाम है हमें चक्रेश्वरी भी प्राप्त होता है, यानी नागणेची माता का नाम चक्रेश्वरी, चक्रेश्वरी माता ही प्राप्त होता है। इनका मूल नाम चक्रेश्वरी माता ही था, परंतु जो इनका पहला मंदिर है राजस्थान में वो नागाना गांव में बना था और इसी नागाना गांव के कारण इन चक्रेश्वरी माता का नाम नागणेची माता हो गया था। अब दोस्तों हम देखते हैं कि मारवाड़, मारवाड़ में देखते हैं मारवाड़ में Rathore वंश की स्थापना किसने की। मारवाड़ में Rathore वंश की स्थापना, दोस्तों Rathore वंश की स्थापना में मारवाड़ में अलग-अलग इतिहासकारों के अलग-अलग मत प्राप्त होते हैं, जैसे कि कर्नल टोड, मुहणोत नैणसी, दयालदास और बांकीदास। दयालदास तथा बांकीदास।
बांकीदास। ये इतिहासकार Rao sinha से या Rao sinha को Rathore वंश की स्थापना, मारवाड़ में Rathore वंश की स्थापना के लिए आदि पुरुष या मूल पुरुष मानते हैं। और ये Rao sinha का संबंध जोड़ते हैं गहड़वाल शासक गहड़वाल शासक जयचंद से। ये Rao sinha को गहड़वाल शासक जयचंद का पौत्र मानते हैं, जयचंद का पौत्र, Rao sinha को जयचंद का पौत्र मानते हैं। जबकि दो इतिहासकार ऐसे हैं जो जयचंद गढ़वाल जयचंद गढ़वाल का पौत्र न मानकर Rao sinha को बदायूं शाखा का पुरुष मानते हैं। वो दो इतिहासकार हैं होर्नली और डॉक्टर गौरीशंकर हीराचंद ओझा। ये दो इतिहासकार Rao sinha से ही Rathore वंश की स्थापना मानते हैं, परंतु ये जयचंद से उनका संबंध न जोड़कर ये बदायूं शाखा से Rao sinha को मानते हैं। अब दोस्तों पढ़ते हैं ये जयचंद गढ़वाल कौन है। जयचंद गढ़वाल के बारे में पढ़ते हैं अपन, तो सबसे पहले पढ़ते हैं अपन तराइन का प्रथम युद्ध, तराइन का प्रथम युद्ध और तराइन का द्वितीय युद्ध। ये दोनों युद्ध हुए थे ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे में। इन दोनों ये दोनों युद्ध हुए थे, ये दोनों युद्ध हुए थे पृथ्वीराज चौहान जो अजमेर के शासक थे, पृथ्वीराज चौहान तृतीय और मोहम्मद गोरी के बीच में। अब मोहम्मद गोरी शासक है गजनी का, जबकि अपने पृथ्वीराज चौहान है अजमेर के शासक। अब मोहम्मद गोरी को गजनी से इनवाइट किया था जयचंद गढ़वाल ने। पृथ्वीराज चौहान पर आक्रमण करने के लिए जयचंद गढ़वाल ने मोहम्मद गोरी को गजनी से इनवाइट किया था। अब कारण क्या बनता है कि जयचंद गढ़वाल की एक पुत्री है संयोगिता, और उस संयोगिता का अपहरण कर और उससे शादी कर लेता है पृथ्वीराज चौहान। तो उसका बदला लेने के लिए जयचंद गढ़वाल मोहम्मद गोरी को भारत में बुलाता है। तराइन के प्रथम युद्ध में तो पृथ्वीराज चौहान की विजय हो जाती है, यानी पीसी थर्ड तराइन के फर्स्ट युद्ध में तो ग्यारह सौ इक्यानवे में जो युद्ध होता है उसमें तो विजयी रहते हैं, परंतु जो द्वितीय युद्ध होता है वो ग्यारह सौ बानवे में होता है तराइन का द्वितीय युद्ध। उसमें ये माना जाता है कि इब्राहिम लोदी माना जाता है वैसे तो इब्राहिम लोदी जीतता है और ये माना जाता है कि पृथ्वीराज चौहान को वो मार देता है और कुछ इतिहासकारों के अलग मत प्राप्त होते हैं इसमें। इसमें कुछ इतिहासकारों के अलग मत प्राप्त होते हैं। कुछ तो ये मानते हैं कि पृथ्वीराज चौहान को मार दिया जाता है, कुछ ये मानते हैं उसको गजनी ले जाया जाता है, वहाँ पे उसको अंधा कर दिया जाता है, उसकी अलग बात पड़ती है। जबकि हम एक युद्ध पढ़ते हैं चंदावर का युद्ध। ये चंदावर का युद्ध होता है ग्यारह सौ चौरानवे में, और ये ग्यारह सौ चौरानवे में जो युद्ध होता है चंदावर का, ये होता है जयचंद गढ़वाल और मोहम्मद गोरी के बीच में, और इसमें मोहम्मद गोरी जयचंद गढ़वाल को मार देता है। यानी जिसने भारत में आक्रमण करने के लिए बुलाया था उसी के ऊपर चंदावर, उसी से युद्ध होता है चंदावर का, और वो मारा जाता है। जयचंद गढ़वाल चंदावर के युद्ध में मारा जाता है। अब वहाँ से उनके वंश में जयचंद गढ़वाल का वंशज है Rao sinha. ये जयचंद गढ़वाल का पुत्र प्राप्त होता है। और Rao sinha जो चंदावर का युद्ध होता है उसके बाद में शांति खोजने के लिए या फिर अपनी मन की शांति के लिए यात्रा करता है जयचंद Rao sinha. Rao sinha यात्रा करता है द्वारिका की। अब मैं यहाँ से राजस्थान का एक मैप बनाता हूँ। बेसिकली ये ऐसा कोई मैप नहीं होता, बट मैं एक दिखाने के लिए आपको मैप बनाता हूँ कि यहाँ से यहाँ कन्नौज था, कन्नौज पे था जयचंद गढ़वाल का अधिकार। तो Rao sinha ऐसे यात्रा करते हैं। तो यहाँ बीच में पड़ता है मारवाड़ और पाली। पाली वैसे मारवाड़ का हिस्सा है। तो यहाँ पे, यहाँ पर से जब Rao sinha यात्रा करते हैं तब जाते हैं, तब यहाँ पे तो है सोलंकी शासक और यहाँ है पालीवाल ब्राह्मण। पालीवाल ब्राह्मण ये दोनों Rao sinha से मदद मांगते हैं, सोलंकी शासक और पालीवाल ब्राह्मण। तो Rao sinha जब द्वारिका की यात्रा करते हैं तब वो कोई मदद नहीं करते, परंतु जब वो द्वारिका की यात्रा करके वापस लौट रहे होते हैं तब वो राव सो, सोलंकी शासकों और पालीवाल ब्राह्मणों की मदद करते हैं। सोलंकी शासकों को, सोलंकी शासकों की मदद क्यों करते हैं? पहले तो सोलंकी शासकों को खतरा क्या है? यहाँ पड़ता है अपन पाकिस्तान। पाकिस्तान का एक प्रांत है सिंध, और सिंध पर प्रांत से एक मारू लाखा नाम का व्यक्ति सोलंकी शासकों पर आक्रमण करता रहता था, उन्हें परेशान करता रहता था। दूसरी ओर पालीवाल ब्राह्मण, पालीवाल ब्राह्मणों के यहाँ पे एक जाति पाई जाती थी मेर। मेर जाति पालीवाल ब्राह्मणों को परेशान करती रहती थी, उनसे मा, उनको मार दिया करती थी। ऐसे कार्य यहाँ चल रहे थे। तो Rao sinha से सोलंकी शासकों और पालीवाल ब्राह्मणों ने मदद मांगी। अब Rao sinha सोलंकी शासकों शासकों की मदद करते हैं और सोलंकी शासकों के साथ मिलकर Rao sinha मारू लाखा को मार देते हैं, यानी ये दोनों मिलकर मारू लाखा को मार देते हैं। अब जब मारू लाखा को Rao sinha मार देते हैं तो सोलंकी शासक अपनी एक राजकुमारी रहती है पार्वती, उस पार्वती का विवाह कर देते हैं Rao sinha से, यानी सोलंकी शासकों का दामाद हो गया Rao sinha. और यहीं से 1240 में ये घटना होती है और 1240 में Rao sinha मारवाड़ में Rathore वंश की स्थापना कर देते हैं। दूसरी ओर पालीवाल ब्राह्मण, अब पालीवाल ब्राह्मणों को मेर जाति परेशान करती रहती थी। पालीवाल ब्राह्मणों के साथ मिलकर Rao sinha ने एक युद्ध लड़ा मेर जाति के खिलाफ। किसके खिलाफ है ये? ये है मेर जाति के खिलाफ। अब मेर जाति के खिलाफ एक युद्ध लड़ा, लाखा झंवर का युद्ध, या उसे कहते हैं लाखा भंवर का युद्ध। लाखा झंवर या लाखा भंवर का युद्ध। ये युद्ध होता है 1273 में, और इसी युद्ध में Rao sinha घायल होते हैं और उसके बाद में उन, उनकी मृत्यु हो जाती है। इससे पहले अपन देखते हैं ये लाखा झंवर का युद्ध क्या है। लाखा झंवर के युद्ध में मेर जात मेर जाति के विरुद्ध हुआ, जिसमें पालीवाल ब्राह्मण और Rao sinha एक तरफ और मेर जाति एक तरफ थी। पालीवाल ब्राह्मण और Rao sinha जीत तो जाते हैं, परंतु Rao sinha घायल हो जाते हैं और उनके बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। अब यहाँ पे एक घटना मिलती है, धोला चबूतरा की घटना। धोला चबूतरा की घटना, ये घटना क्या है? धोला चबूतरा की घटना प्राप्त होती है लाखा झंवर के युद्ध में, जब पालीवाल ब्राह्मण इस युद्ध में शहीद हुए थे, तब ब्राह्मण एक जनेऊ धारण करते हैं। उस जनेऊ और ब्राह्मणों की जो महिलाएं थी वो सफ़ेद कलर की चूड़ियाँ पहनती थी। तो जब वो सती हुई थी ब्राह्मणों के साथ, तो उन्होंने खोल खोल के जो चूड़ियाँ और जनेऊ थे वो वहाँ रखे, तो वहाँ पे एक ढेर सा बन गया और एक चबूतरे की नुमा आकृति बन गई जो धोला चबूतरा कहलाती है। अब ये लाखा झंवर का युद्ध हुआ था बीठू गांव, बीठू गांव में, और बीठू गांव पड़ता है पाली में, और इसी बीठू गांव में ही ये धोला चबूतरा की घटना प्राप्त होती है और बीठू गांव में ही Rao sinha की छतरी है। तो Rao sinha की छतरी हमें कहाँ प्राप्त होती है? Rao sinha की छतरी जो हमें प्राप्त होती है बीठू गांव में।
दोस्तों ये हो गया आज के, आज हम इतना ही पढ़ेंगे। ये सामान्य जानकारी है मारवाड़ के बारे में और मारवाड़ के आदि पुरुष के बारे में। आगे हम कल पढ़ेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।